सभी स्टूडेंटों का मेरा नमस्कार। मैं Durgesh Yadav, CEO founder of DS platform, और आप सभी स्टूडेंटों को मैं जानकारी हेतु बता दूं, मेरा offline classes Aditya coaching centre Jamsar Chhath Ghat में स्थित है, जहां आप सभी 9th और 10th क्लास स्टूडेंटों के लिए, लिए मेरा newbatch पंद्रह एक तारीख याद रखिएगा, पंद्रह एक दो हजार चौबीस, पंद्रह एक दो हजार चौबीस से मेरा newbatch start हो रहा है। और इस बैच में पढ़ने वाले प्रत्येक लड़के टॉपर बनेंगे, क्योंकि इस बैच का नाम ही है topper target batch. Topper target batch. इस, इस बैच की ऐसी तैयारी कराई जाएगी, इस बैच में ऐसी तैयारी कराई जाएगी कि आप इससे टॉपर बने, क्योंकि आपको तैयारी को लेकर ही ये सारा डिजिटल बोर्ड, अब mobile application, अलग-अलग सब्जेक्ट के अलग-अलग फैकल्टी रखे गए हैं, ताकि आपको बेस्ट से बेस्ट हम समझा सके, बेस्ट से बेस्ट तैयारी करा सके, ताकि आप इस गोपालगंज जिले का, मेरा Ds platform का, अपने माँ बाप का, अपना खुद का नाम रोशन कर सके। तो यदि आप 9th क्लास के स्टूडेंट हैं, 10th क्लास में जा रहे हैं, तो जल्दी हमसे जुड़ जाइए, 15 से पहले जुड़ जाइए, ताकि मैं आपका बेसिक लेवल क्लियर करके मैं आप लोगों को वहां तक ले चलूं, हाई लेवल तक, ताकि आप टॉपर बन सके। यदि आप 9th क्लास के हैं और 10th में जा रहे हैं, चाहे आप 8th क्लास के हैं 9th में जा रहे हैं, तो आप सभी के लिए स्पेशल है ये सब बैच। आप सभी जरूर जुड़िए। और हमारे यहाँ हमारा ड्रीम है, हमारा ड्रीम है कि हम अपने जिले से बिहार टॉपर दें, और इसी के लेकर हमारे साथ सभी फैकल्टी काम कर रहे हैं। और हम लोगों को पढ़ाने का तरीका क्या होता है, आप मेरा यूट्यूब चैनल Ds platform से जुड़कर एक बार देख सकते हैं। ठीक है, आपको समझाने का तरीका इतनी आसान होता है, इतनी आसान होता है कि आप क्लास में ही याद कर लेते हैं। ये चीज हमसे मत पूछिए हम लोग कैसे पढ़ाते हैं, ये चीज हमारे बच्चे से पूछिए कि आ, मेरे यहाँ पढ़े हुए लड़के कितने परसेंट सेटिस्फाइड है। मैं दावा करता हूं कि 110% मेरे सभी बच्चे सेटिस्फाइड रहते हैं मेरे पढ़ाया गया। ठीक है ना, जो भी कंसेप्ट होता है हर एक चीज क्लियर होता है। क्यों? क्योंकि हम लोग थ्री डी एनिमेशन के माध्यम से पढ़ाते हैं, थ्री डी एनिमेशन के माध्यम से, पीपीटी के माध्यम से। आप देख ही सकते हैं मेरे पीछे एक पीपीटी लगा हुआ है, बायोलॉजी सब्जेक्ट, बायोलॉजी सब्जेक्ट का जो बायोलॉजी सर पढ़ाते हैं वो अपना एक पीपीटी लगाए हुए हैं, उन्हीं का पीपीटी पर अभी आपको मैं समझा रहा हूँ। ठीक है ना, वो अभी लाइव क्लास चला कर गए तो ये चीज को मैं समझा रहा हूँ। ठीक है, ये पीपीटी उनका देख लीजिए कितना आसान लग रहा है। आप ये देख कर, ये फिगर आप देख कर खुद से समझ सकते हैं A to Z. Sexual reproduction in plant का एक टॉपिक का है, ठीक है, ठीक है ना।
तो इसका पीपीटी आप देखकर खुद से समझ सकते हैं कि कितना आसान है। इसी तरह हमारा फिजिक्स का है, मैथ का है पीपीटी। तो इस माध्यम से यदि आप पढ़ाई करिएगा तो बहुत आसान होगा। देखिए पीपीटी में देखिए, अब हम बायोलॉजी के टीचर नहीं है, लेकिन फिर भी आज हम क्लास देख रहे थे ना, तो इसमें हम, हम हमको बहुत कुछ याद हो गया है। देखिए ना, ये वृंत, इसको क्या कहते हैं? वृंत कहते हैं। और ये, इसी को पकड़ कर कोई किसी को गिफ्ट देता है, ले भाई, किसी को प्रपोज करता है, तो ये क्या है? वृंत है। तो ये डंटिया को क्या कहा जाता है? वृंत कहा जाता है। और है जो दिखाई दे रहा है ना, ये जो कवर करता है, फूल को इस तरीके से कवर करता है, इसको क्या कहते हैं? बाह्य दलपुंज। इसको क्या कहते हैं? बाह्य दलपुंज। अब देखिए, हम बायोलॉजी के टीचर नहीं है, खाली हम बैठ के देख रहे हैं तो ये सब हमको याद हो गया। तो इतना आसान विधि से आपको पीपीटी के माध्यम से इतना आसान विधि से समझ में आपको आ जाता है कि आप पूछिए मत, आप क्लास में आप पढ़िए और कल जाकर किसी को पढ़ा सकते हैं। इस तरीका से आपको पढ़ाई यहाँ हो रहा है। तो देर मत कीजिए, डेट याद रखिए, पंद्रह एक दो हजार चौबीस को आपको क्लास में जुड़ जाना है और यहाँ ऑफलाइन क्लास में जुड़ जाना है और तैयारी बेस्ट लेवल से करना है ताकि आप बिहार टॉपर बने, मेरा सपना को पूरा करें। ठीक है जी, तो जय हिंद इसी के साथ, और फिर मिलते हैं आपको ऑफलाइन क्लास में। जय हिंद।